Hi guys, welcome to this new chapter of thermodynamics. So आज हम लोग जो है डिस्कस करने जा रहे हैं इस चैप्टर के Introduction के बारे में और थोड़ा बहुत जो बेसिक्स है इस चैप्टर का, जो समझने के लिए बहुत ही ज़रूरी है इस चैप्टर को, वो मैं बताऊंगा आपको। सो thermodynamics एक तरह से बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इनफैक्ट जो सबसे बड़ी डिस्कवरीज हुई हैं ट्वेंटी सेंचुरी में, इंक्लूडिंग क्वांटम मैकेनिक्स, उसकी जो नींव है वो thermodynamics में थी। और स्टेटिस्टिकल मैकेनिक्स जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है साइंस का, जो हमारा हमारी जो चारों तरफ की जो रियलिटी है उसे समझाता है, वो भी thermodynamics से डिराइव किया हुआ है। सो चाहे वो अल्बर्ट आइंस्टाइन हो, नील्स बोर हो, सभी जो है एक तरह से thermodynamics में बहुत ही अच्छे थे और समहाउ जो उनकी ये ग्रिप थी thermodynamics में, उस चीज़ ने उनकी बहुत ज़्यादा हेल्प की आगे की डिस्कवरीज करने के लिए। सो thermodynamics एक तरह से is about the fundamental law of nature, जिसके अंदर जो है हम जीरोथ लॉ ऑफ thermodynamics पढ़ेंगे, फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics पढ़ेंगे, सेकेंड लॉ पढ़ेंगे और थर्ड लॉ पढ़ेंगे, ठीक है। बट बिफोर that just मैं आपको कहना चाहता हूँ कि जो सबसे इंपॉर्टेंट लॉ हम स्टडी करेंगे वो है सेकेंड लॉ ऑफ thermodynamics, जो कि uh, एक बहुत ही फंडामेंटल लॉ है नेचर का, जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ नेचर की हमको बताता है कि नेचर में जो चीज़ें अपने आप होती हैं, ऐसे रिएक्शंस या फिनोमिना जो अपने आप होते हैं वो क्यों होते हैं और कैसे जो एंट्रोपी है, जो कि एक स्टेट फंक्शन है, वो किस तरह से हमें समझा सकता है और हेल्प करता है ये प्रेडिक्ट करने में कि अगर हमारे पास तीन अलग अलग रिएक्शंस हैं ए, बी और सी, तो उसमें कौन सा खुद से होगा और कौन सा खुद से नहीं होगा, ठीक है। So you know the second law of thermodynamics is able to explain के क्यों हाइड्रोजन गैस, राइट, जो हमारे यूनिवर्स के, जब हमारा यूनिवर्स जस्ट उसका बर्थ हुआ था तो उसके बाद कुछ समय के बाद जब हाइड्रोजन गैस बनी तो कैसे वो नेचुरली स्टार्स में कन्वर्ट हुई और उसके बाद कैसे वो पूरा सिस्टम गैलेक्सी में कन्वर्ट हुआ, ठीक है। क्यों हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जब एक दूसरे कांटेक्ट में आते हैं और थोड़ी सी एनर्जी दी जाती है तो वो वाटर में कन्वर्ट होते हैं, और क्यों वाटर जो है वो खुद से वापस हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में कन्वर्ट नहीं हो जाता। तो रिएक्शंस की जो एक डायरेक्शन है, जो नेचुरल फिनोमेना है, उनकी एक डायरेक्शन है कि क्यों वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में ही जाते हैं। ये सारी चीज़ों का जवाब जो है thermodynamics से हमको मिलता है। तो thermodynamics जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, जिसने बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है हमारी नेचर को समझने में, और जो भी आज की जो एडवांसमेंट्स रही हैं मॉडर्न साइंस की, उसमें thermodynamics has played a very important role.
सो thermodynamics जो है, इस वर्ड का मतलब समझते हैं जो कि बहुत ज़रूरी है आगे की चीज़ों को समझने के लिए। सो थर्म जो शब्द है वो हीट से जुड़ा हुआ है, डायनामिक्स जो है वो ट्रांसफ़र से जुड़ा हुआ है। So thermodynamics is a branch of science that deals with the transfer और एक्सचेंज ऑफ हीट, राइट। तो जब आप किसी सिस्टम को स्टडी करते हैं तो किस तरह से वो अपनी सराउंडिंग से हीट एक्सचेंज करता है, चाहे वो हीट लेता है या हीट देता है, इसकी जो स्टडी है वो thermodynamics के अंदर आती है। And thermodynamics is not just about the heat exchange, उसके अंदर एनर्जी, वर्क और ऐसी बहुत सारी चीज़ें आती हैं। हीट और वर्क ऑब्वियसली उसका एक अहम हिस्सा है, राइट। पर इसके अलावा हम बहुत कुछ स्टडी करेंगे thermodynamics में। सो I hope ये जो वर्ड है उसका मतलब आपको समझ में आ गया होगा। Therm is heat, right, because heat के लिए जो वर्ड है थर्म हम बहुत कॉमनली यूज़ करते हैं, and dynamics is about transfer, ठीक है। So it's a branch of science that deals with the transfer of heat और इट्स एक्सचेंज। अब thermodynamics में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसमें पूरा thermodynamics बेस्ड है वो है सिस्टम। सो thermodynamics को समझने के लिए आपको उसके लैंग्वेज समझना बहुत ज़रूरी है कि कौन से टर्म को क्या कहा जाता है, किस चीज़ के लिए कौन सा टर्म यूज़ होता है। तो जब भी हम कभी कभी भी सिस्टम की बात करते हैं thermodynamics में, तो सिस्टम मतलब होता है यूनिवर्स का वो हिस्सा जिसे आप ऑब्जर्व कर रहे हैं, जिसे आप स्टडी कर रहे हैं। So anything that is under observation is qualified as system, is called as system, right. तो आप जहाँ पर भी इस समय बैठे हैं, राइट, अब आप किसी भी चीज़ को देख रहे हैं, फॉर एग्जांपल आप मोबाइल फ़ोन में इस वीडियो को देख रहे हैं, तो जो मोबाइल फ़ोन है, राइट, वो आपका सिस्टम हो जाता है, because system एक फिजिकल चीज़ होती है, मतलब वीडियो को हम सिस्टम नहीं मान सकते। पर जो मोबाइल फ़ोन, जिस मोबाइल फ़ोन में या पीसी में आप इस वीडियो को देख रहे हैं, that becomes your system. अगर आप एक कप को देख रहे हैं, that becomes your system. अगर आपके सामने आ, अगर लेट से एक जर्नल रखी हुई है, तो that becomes your system. तो हर वो चीज़ जिसे आप ऑब्जर्व करते हैं वो आपका सिस्टम होता है, राइट। और यूनिवर्स का वो हिस्सा जो सिस्टम के कांटेक्ट में होता है उसे हम सराउंडिंग कहते हैं। तो space outside the thermodynamic system is called as surrounding. और सिस्टम का जो पूरा एक्सचेंज है, एनर्जी का, वर्क का, ये सारा जो रिलेशन है सिस्टम का वो सराउंडिंग से होता है। तो सिस्टम और सराउंडिंग जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं thermodynamics में, राइट। सो जैसे ये पूरा यूनिवर्स है और ये एक पर्टिकुलर चीज़ आप ऑब्जर्व कर रहे हैं, तो ये आपका सिस्टम हो गया। और सिस्टम के जस्ट कॉन्टैक्ट में स्पेस का जो हिस्सा है वो सराउंडिंग हो गया। और सिस्टम और स्पेस को जो एक इमेजिनरी बाउंड्री सेपरेट करती है उसे बाउंड्री कहा जाता है, right. So that's the basic language of thermodynamics. So anything that is under observation, हर वो चीज़ जिसे आप ऑब्जर्व कर रहे हैं वो आपके लिए सिस्टम है। स्पेस का हिस्सा जो सिस्टम के कॉन्टैक्ट में है वो सराउंडिंग है। और सिस्टम और सराउंडिंग को एक इमेजिनरी लाइन जो सेपरेट करती है, राइट, यूनिवर्स में जब आप किसी चीज़ को ऑब्जर्व कर रहे हैं तो सराउंडिंग और सिस्टम को जो एक imaginary line you know separate करती है उसे हम बाउंड्री कहते हैं। That's a basic definition. You know separate करती है उसे हम बाउंड्री कहते हैं। That's a basic definition.
अब सिस्टम कई तरह के होते हैं और उनका जो क्लासिफिकेशन है वो एक तरह से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, समझना बहुत ज़रूरी है। देखिए सिस्टम का क्लासिफिकेशन जो है ना वो बहुत ही आसान है। तो जब भी हम सिस्टम की क्लासिफिकेशन की बात करते हैं, हम जनरली दो पैरामीटर्स के बेसिस पे डिसाइड करते हैं कि सिस्टम किस तरह का होगा। तो दो सबसे ज़रूरी चीज़ सिस्टम के बारे में है मास और एनर्जी। क्या आपका सिस्टम सराउंडिंग के साथ मास एक्सचेंज कर सकता है, यानी वो सराउंडिंग से क्या मास ले सकता है अपने अंदर, या अपना मैटर या मास सराउंडिंग को दे सकता है। एनर्जी, क्या आपका सिस्टम जो है वो एनर्जी एक्सचेंज कर सकता है सराउंडिंग के साथ, यानी क्या आपका सिस्टम सराउंडिंग से एनर्जी ले सकता है या आपका सिस्टम सराउंडिंग को एनर्जी दे सकता है। तो इन दो पैरामीटर्स के बेसिस पे हम डिसाइड करते हैं कि हमारा जो सिस्टम है वो कौन सी कैटेगरी को बिलोंग करेगा। तो जैसे ओपन सिस्टम, तो ओपन सिस्टम ऐसे सिस्टम होते हैं जो सराउंडिंग के साथ मैटर भी एक्सचेंज कर सकते हैं और एनर्जी भी एक्सचेंज कर सकते हैं। तो जब आप अपने सराउंडिंग के साथ दोनों ही चीज़ों का एक्सचेंज कर सकते हैं, matter as well as energy, that is called as an open system. For example, जैसे हमारा प्लेनेट अर्थ है, तो हम जानते हैं कि एस्ट्रॉइड्स वगैरह हमेशा अर्थ से टकराते रहे हैं पहले के टाइम पे। इनफैक्ट हमारे प्लेनेट पे जितना भी पानी है वो सारा मीटियोराइट्स लेकर आए हैं। इनफैक्ट अगर आपने आज सुबह पानी पिया होगा या थोड़ी देर पहले ही पानी पिया होगा, तो एक बार सोचिएगा कि उस पानी की एज कितनी है, राइट। सो ये सारा पानी जो है वो बिलियंस ऑफ ईयर्स पुराना है, जब मीटियोराइट्स इनको अर्थ पर लेकर आए थे और उससे फिर अलग-अलग वाटर बॉडीज़ बनी, चाहे वो ओशियंस हो, रिवर्स हो, and that's what the water जो कि इतना पुराना है वो आप पीते हो, right. That's the water that you are drinking, right. So वो इतना पुराना पानी है। बट एनीवेज, सो अर्थ जो है एज अ सिस्टम, अगर हम अर्थ को देखें तो अर्थ जो है वो अपनी सराउंडिंग के साथ मैटर एक्सचेंज करता रहा है। You know, जब वॉल्केनिक इरप्शंस होते हैं और बहुत बड़े जब ब्लास्ट हुए हैं, जैसे जब मीटियोराइट टकराया था जिससे डायनासोर्स मरे थे, तो उससे बहुत बड़े अमाउंट में मैटर अर्थ के बाहर भी गया था। तो earth is a system that has always exchange matter with the surrounding. और एनर्जी तो एक्सचेंज होती ही, आप जानते ही हैं, सन की तरफ से एनर्जी आती है तो अर्थ लेती है, एंड अर्थ उस एनर्जी को जो है वापस से रेडिएट भी करती है, राइट, जो कि हमारे एटमॉस्फेयर में कुछ एनर्जी ट्रैप हो जाती है और कुछ बाहर जाती है। तो एनर्जी और मैटर हम दोनों ही एक्सचेंज करते हैं सराउंडिंग के साथ। तो earth will be qualified as an open system. तो डेल्टा ई नॉन ज़ीरो होगा, डेल्टा एम नॉन ज़ीरो होगा। नॉन ज़ीरो का मतलब है कि आप एक्सचेंज करते हैं। सिंपल सी बात है, डेल्टा ई ज़ीरो कब होगा? जब आपकी इनिशियल एनर्जी और फाइनल एनर्जी बराबर होगी, तभी आप बोलेंगे ना the final energy and initial energy are same. The same thing would qualify for matter, initial matter और फाइनल मैटर जो है वो सेम है। ऐसा कब होगा? जब आप एनर्जी और मास दोनों ही सराउंडिंग के साथ एक्सचेंज नहीं कर सकते। ऐसे केसेस में ही ये जो वैल्यूज़ हैं वो आपकी इक्वल टू ज़ीरो होंगी। पर अगर आप ये दोनों चीज़ें सराउंडिंग के साथ एक्सचेंज कर पा रहे हैं, इसका मतलब you know that value is going to be non zero. So for open system delta E and delta M is non zero. और अगर आपको कोई एग्जाम्पल पूछे तो इसका एग्जाम्पल आप दे सकते हैं कि अर्थ है, फिर एक कॉफ़ी का कप जो खुला हुआ है वो भी एक तरह से ओपन सिस्टम का जो है आप मान सकते हैं एग्जाम्पल। कैसे? Because coffee का एक कप जो खुला हुआ है उसके अंदर से गरम गरम भाप आती है स्टीम की, जो कि सिस्टम से निकल के सराउंडिंग में ऐड हो रही है। तो आप देख सकते हैं कि सिस्टम जो है सराउंडिंग के साथ मैटर एक्सचेंज कर पा रहा है, हीट तो एक्सचेंज करता ही है, इसीलिए कॉफ़ी का कप जब आप छोड़ देते हैं तो कुछ टाइम के बाद ठंडा हो जाता है। क्यों? Because system में से हीट निकल कर बाहर चली गई, right. So the system is able to exchange heat as well as mass with the surrounding. So obviously that system would qualify as an open system. So a open cup of coffee is an example of a open system. उसी कॉफ़ी के कप को अगर आप ढक देते हैं, ऊपर एक लीड डाल देते हैं, right, if adding lid to the system, तो उससे क्या होगा कि उसके अंदर से निकलने वाली जो स्टीम है वो अब नहीं जा पाएगी बाहर, तो जो मास का एक्सचेंज है वो आपने स्टॉप कर दिया। Now the system can only exchange energy with the surrounding, so that would now become a close system. So I hope close system आपको समझ में आ गया होगा। एक ऐसा सिस्टम जो सराउंडिंग के साथ सिर्फ एनर्जी एक्सचेंज कर सकता है पर मास एक्सचेंज नहीं कर सकता। तो ऑब्वियसली ऐसे केसेस में डेल्टा एम जो है वो आपका ज़ीरो होगा। Delta E will be obviously non zero because energy आप एक्सचेंज नहीं कर सकते। So that is the definition of a close system, a system that can only exchange energy with the surrounding. Isolated system, a system that can neither exchange energy nor matter with the surrounding is called as isolated system. So isolated system एक आइडियल सिस्टम है जो कि सराउंडिंग के साथ ना ही एनर्जी एक्सचेंज कर सकता है और ना ही मास एक्सचेंज कर सकता है, ठीक है। सो ऐसे सिस्टम को हम आइसोलेटेड सिस्टम कहते हैं। इसके लिए ऑब्वियसली डेल्टा एम भी ज़ीरो होगा और डेल्टा ई भी ज़ीरो होगा, डेल्टा ई भी ज़ीरो होगा, डेल्टा एम भी ज़ीरो होगा, because दोनों ही चीज़ें जो हैं आप सराउंडिंग के साथ एक्सचेंज नहीं कर सकते, ओके। पर ऐसे सिस्टम एक तरह से देखा जाए तो रियलिटी में एग्जिस्ट नहीं करते। और सबसे क्लोज जो सिस्टम ऐसे सिस्टम के आता है वो थर्मस फ्लास्क है। पर आप भी जानते हैं कि थर्मस फ्लास्क उतना एफिशिएंट नहीं होता। अगर आप उसके अंदर कोई गर्म चाय रखते हैं तो वो शाम तक जो है ठंडी हो ही जाती है। ज़्यादा से ज़्यादा आप एक दिन तक चीज़ों को उस टेम्परेचर पे मेंटेन कर पाते हैं जिस टेम्परेचर पे आपने थर्मस के अंदर चीज़ें डाली होती हैं। ऐसा नहीं होता कि सालों तक उसी टेम्परेचर पे आप उसको फ्रीज़ कर पाएंगे। सो सिस्टम और सराउंडिंग को एक तरह से पूरी तरह से कट ऑफ करना अब तक ऐसा करने में हम सक्सेसफुल नहीं हो पाए। इनफैक्ट थर्मो थर्मस फ्लास्क का जो मैकेनिज्म है वो भी मैं आपको समझा देता हूँ कि उसके अंदर क्या होता है कि इस तरह से बॉटल जो होती है आपके, उसके अंदर जो भी आप डालते हैं, चाहे वो गर्म दूध हो या चाय हो, तो उसके बगल की जो लेयर होती है उसके अंदर हवा होती है और बहुत ही कम मात्रा में होती है। आप जानते हैं हवा जो है वो जो पुअर कंडक्टर ऑफ हीट, तो क्योंकि जो चीज़ जिसके पास गर्मी है ठंडी है वो सराउंडिंग के जब कांटेक्ट में आती है तभी हीट का एक्सचेंज होता है। तो सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में अगर आप हवा की एक लेयर डाल देते हैं तो उसे जो हीट एक्सचेंज की प्रोसेस है, जो हीट का फ्लो है, चाहे वो सिस्टम से सराउंडिंग की तरफ हो या सराउंडिंग से सिस्टम की तरफ हो, वो स्लो हो जाता है, जिसकी वजह से आपके थर्मस फ्लास्क के अंदर जो भी चीज़ है उसका तापमान उतना तेज़ी से फ्लक्चुएट नहीं करता जितना तेज़ी से चीज़ें बाहर करती हैं, इसीलिए उसका तापमान कम होते होते काफ़ी वक्त लगता है। तो आपकी जो चीज़ है वो उसी टेम्परेचर पर रहती है चौबीस घंटे तक या फिर बारह तेरह घंटे तक, जो भी उसका टाइम होता है, right. So the reason is the insulation created by a layer of air that exists between the system and surrounding. That's how you're able to create an isolated system for a temporary uh, uh, period, and it obviously uh, loses heat or gains it after a particular time. अब आइए जानते हैं थर्मोडायनेमिक स्टेट क्या होता है। सो thermodynamics में किसी भी सिस्टम का जो स्टेट है वो बेसिकली डिपेंड करता है उसके प्रेशर, वॉल्यूम और टेम्परेचर की वैल्यू पे। तो अगर आप उसके प्रेशर, वॉल्यूम और टेम्परेचर की वैल्यू को चेंज कर देते हैं तो आप उस सिस्टम का स्टेट भी चेंज कर देंगे। तो अगर इनिशियल स्टेट किसी भी सिस्टम का पी वन, we one और टी वन है तो उसका फाइनल जो स्टेट होगा वो पी टू, we to और टी टू होगा, या फिर it can also be P three, V three और T three, right. So the state of any system in thermodynamics is decided on the values of pressure, volume and temperature. तो किसी भी सिस्टम का जो स्टेट है वो उसके प्रेशर, वॉल्यूम और टेम्परेचर की वैल्यूज़ पर डिसाइड होता है। तो जैसे कोई सिस्टम है तो उसका इनिशियल स्टेट जो है वो जैसे पी वन, we one और टी वन है, और उसका फाइनल थर्मोडायनेमिक स्टेट है पी टू, we to और टी टू। तो जब आप P one, V one, T one से P two, V two, T two की तरफ जाते हैं तो आप कह सकते हैं कि थर्मोडायनेमिक स्टेट चेंज हो गया, right. You are moving from one state to another. अब यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज़ आपको जो समझनी है वो ये है कि जब आप स्टेट चेंज करते हैं, जब आप thermodynamics में एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाते हैं तो उसे प्रोसेस कहा जाता है, right. So when you move from one thermodynamic state to another thermodynamic state, it's called as process. और thermodynamics में कई अलग-अलग तरह की प्रोसेस होती हैं, डिपेंडिंग के उस प्रोसेस के दौरान कंडीशंस क्या थी, उसके बेसिस पे हम उस प्रोसेस को क्वालिफाई करते हैं, पर क्लासीफाई करते हैं। पर इस बात को आप याद रखिएगा कि प्रोसेस का मतलब क्या होता है। जब कभी भी किसी भी थर्मोडायनेमिक सिस्टम का स्टेट चेंज होता है, एक स्टेट से वो दूसरे स्टेट में कन्वर्ट होता है या एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाता है, उसे प्रोसेस कहते हैं, ठीक है। अगर इस दौरान, राइट, जब आप इनिशियल स्टेट से फाइनल स्टेट की तरफ गए, अगर इस दौरान आपने टेम्परेचर को कांस्टेंट रखा तो ऐसे प्रोसेस को कहा जाएगा isothermal process, right. If your process is taking place at constant temperature, such process would be called as isothermal process. Similarly, if your process is taking place, right, if your process is taking place at constant pressure, अगर आपका जो प्रोसेस है वो एक कांस्टेंट प्रेशर पे हो रहा है, यानी आपके प्रोसेस के दरमियान जो टेम्परेचर था, जो प्रेशर था वो चेंज नहीं हुआ, if delta P is zero, such process will be called as isobaric process. तो ये, ये दो चीज़ें तो समझना बहुत ही आसान है। थर्म मतलब हीट, तो है ना, अगर, अ, temperature zero, अ, temperature change zero है तो आइसोथर्मल प्रोसेस होगी। बार जो है वो प्रेशर की यूनिट है, तो अगर आइसोबारिक का मतलब ऑब्वियसली प्रेशर कांस्टेंट होगा। और thermodynamics में आइसोकोरिक, कोरिक जो वर्ड है हम वॉल्यूम के लिए यूज़ करते हैं। तो अगर जब आप एक थर्मोडायनेमिक प्रोसेस से दूसरी थर्मोडायनेमिक प्रोसेस में जा रहे हो और उस दौरान अगर आपका वॉल्यूम कांस्टेंट है तो such process will be called as isochoric process, right. So अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो ऐसे प्रोसेस को क्या बोलेंगे, isothermal process. If your pressure is constant, such process would be called as isobaric process. If the volume is constant, such process would be called as isochoric process. And अगर जो भी प्रोसेस आपने कैरी की है, if that is taking place without exchange of any energy, right, if your process is taking place without the exchange of any energy, such kind of processes are called as adiabatic process, right? So इसी तरह से और भी प्रोसेसेस हैं, there are cyclic process, there are reversible process, there are irreversible process, right? But, uh, ये जो आप अलग-अलग प्रोसेस देख रहे हैं यहाँ पर, these are like more important than the other processes, that is isothermal, isobaric, isochoric, adiabatic. Okay, cool. So now, uh, the last section of this chapter, I mean this particular video is about internal energy and state function. So हम स्टेट फंक्शन के बारे में पहले मैं आपको बता देता हूँ कि बहुत सारी ऐसी थर्मोडायनेमिक क्वांटिटीज़ हैं जो कि जिनकी जो वैल्यू है वो सिर्फ स्टेट, अ, सिस्टम के इनिशियल या फाइनल स्टेट पे डिपेंड करती है, वो पाथ पे डिपेंड नहीं करती। कौन से रास्ते से आप वो स्टेट तक पहुँचे हैं वो उन केसेस में मैटर नहीं करता, सिर्फ ये मैटर करता है कि इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट क्या है। तो ऐसी क्वांटिटीज़ जो सिस्टम के सिर्फ इनिशियल या फाइनल स्टेट पर डिपेंड करती हैं उनको हम स्टेट फंक्शन बोलते हैं, राइट। सो नाम से ही आप समझ जाइए, स्टेट फंक्शन और पाथ फंक्शन दो अलग-अलग होते हैं। पाथ फंक्शन जो है, पाथ मतलब रास्ता होता है, तो कौन सा रास्ता आप फॉलो करते हैं एक पर्टिकुलर जगह पे पहुँचने के लिए, वो ऐसे केसेस में बहुत मैटर करता है। पर there are cases like this जहाँ पे, अ, जो, अ, वैल्यू है सिस्टम की, जो, जो उसकी, जो भी उसकी वैल्यूज़ हैं वो सिर्फ उसके इनिशियल और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करती हैं, right. So the quantities whose values depend only on the final और initial state of the system is called as state function. तो इंटरनल एनर्जी भी एक तरह का स्टेट फंक्शन है। अब इंटरनल एनर्जी क्या है? Internal energy is all about the different types of energy stored within a system. तो कोई भी एक सिस्टम होता है उसके अंदर अलग-अलग तरह की एनर्जी होती है, काइनेटिक एनर्जी होती है, there is potential energy, there is vibrational energy.
फिर कुछ एनर्जीज जो होती हैं वो मॉलिक्यूलर लेवल पर होती हैं, ठीक है। तो इन सारी सिस्टम, इन सारी जो एनर्जीज हैं उनको जब हम मिलाकर एक सिस्टम को देखते हैं, the sum total of all these energies within a system is called as internal energy, right. तो ये जो सारी अलग-अलग एनर्जीज होती हैं एक सिस्टम के अंदर, उनको जब हम कंबाइंड फॉर्म में एक साथ देखते हैं तो that is called as internal energy. और इंटरनल एनर्जी जो है वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेट फंक्शन है जिसका जो साइन है वो यू है, उसको हम कभी-कभी ई से भी इंडिकेट करते हैं। And it's a pretty important state function हमारे इस चैप्टर के लिए। और इंटरनल एनर्जी जो है सिस्टम का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा होता है, और वो एक ऐसी चीज़ है जो सिस्टम सराउंडिंग के साथ एक्सचेंज करता है। तो सिस्टम सराउंडिंग के साथ अपनी इंटरनल एनर्जी एक्सचेंज कर सकता है सिर्फ दो तरीकों से। You know, जैसे होता है ना कि आप यूरोपियन कंट्रीज़ में जाते हैं तो there is only two way जिससे आप चीज़ों को खरीद सकते हैं। एक तो वहाँ की लोकल करेंसी होती है, एक तो यूरो होती है। यूरो जो है बहुत सारे जो यूरोपियन यूनियन का हिस्सा है जो कंट्रीज़, वहाँ पे यूरो जो है करेंसी के तौर पे चलती है। और कभी-कभी उन कंट्रीज़ की खुद भी खुद की करेंसी होती है, जैसे स्विट्ज़रलैंड में they have Swiss franc as well as euro, तो दोनों ही चीज़ें, चीज़ों से आप वहाँ पे ख़रीदारी कर सकते हैं, right. So there are only two ways that you can buy और sell stuff in Switzerland, right. So similarly the internal energy of any system could be exchange with the surrounding, either through work और हीट। तो इंटरनल एनर्जी है you, work है डब्ल्यू, हीट है क्यू। तो एक तरह से इंटरनल एनर्जी समझ लीजिए स्विट्ज़रलैंड में आप एक्सचेंज कर रहे हैं तो ये आपका यूरो हो गया, ये आपका फ्रैंक हो गया। तो यही दो तरीके हैं, हीट और वर्क, जिससे आप इंटरनल एनर्जी को एक्सचेंज कर सकते हैं सराउंडिंग के साथ, ठीक है। तो या तो सिस्टम वर्क करता है या तो सिस्टम से वर्क करवाया जाता है, और या तो सिस्टम हीट लूज करता है या तो सिस्टम हीट गेन करता है। ये दोनों ही चीज़ें हैं, चाहे वर्क हो चाहे हीट हो, जब सिस्टम से अंदर आती हैं या सिस्टम पे से बाहर जाती हैं, सिस्टम जब वर्क करता है या सिस्टम से वर्क करवाया जाता है, इन सभी प्रोसेसेस के दौरान सिस्टम की इंटरनल एनर्जी चेंज होती है, राइट। तो जब भी आप वर्क या हीट दोनों में से किसी भी चीज़ को छेड़ेंगे तो उससे उस सिस्टम की इंटरनल एनर्जी पे असर होगा। एग्जैक्टली क्या होगा इंटरनल एनर्जी पे असर, कैसे इन दोनों चीज़ों के एक्सचेंज से इंटरनल एनर्जी चेंज होती है, that is something we will take care in the next video.